प्रिय छात्रों, आज का प्रैक्टिस सेट हमने जो लेकर के आया है वो आपका प्रैक्टिस सेट संख्या चार है और इस प्रैक्टिस सेट संख्या चार में टोटल प्रश्नों की संख्या ट्वेंटी है। और ये आप लोग न समझिएगा कि ये केवल SSC GD के लिए ही फ़ायदेमंद है, ये भिन्न भिन्न परीक्षाओं के लिए एक तरीके से कलेक्शन के रूप में तैयार किया गया आपके क्वेश्चन है। अब इसमें जो भी आपको एग्ज़ाम वगैरह देना होगा उसमें इस तरीके के प्रैक्टिस सेट या क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, तो आप सभी लोग इसको आसानी से ले करके हल कर सकते हैं और अपने आप को आकलित कर सकते हैं कि आप कितने पानी में हैं और कितनी आपको तैयारी करने की ज़रूरत है। क्वेश्चन नंबर वन, इसमें यह है कि गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासिका कौन थी? तो गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासिका का आंसर हो जाएगा आपका प्रभावती। और इसी प्रभावती चंद्रगुप्त द्वितीय की ये पुत्री हुआ करती थी और ये चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री प्रभावती का विवाह जो हुआ था वो वकाटक वंश के शासक रुद्रसेन द्वितीय से हुआ था। और जब रुद्रसेन द्वितीय की मृत्यु हो गई तो इसकी पत्नी प्रभावती ने अपने अल्पवयस्क पुत्र की संरक्षिका के रूप में शासन किया था। तो इस तरीके से चूंकि इसका संबंध गुप्त काल से ही है तो इसका आंसर हो जाएगा गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासिका प्रभावती थी। अगला क्वेश्चन, चांद बीबी किस राज्य से संबंधित थी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अहमदनगर। आंसर क्या हो जाएगा? अहमदनगर। और ये जो चांद बीबी थी ये अहमदनगर के शासक बहादुर निजाम शाह की संरक्षिका के रूप में कार्य की थी। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे और अगला क्वेश्चन आपका है कि भारत का दादा या grand old man of India किसे कहा जाता है? तो भारत का दादा या grand old man of India Dada Bhai Naoroji को कहा जाता है। और इसी दादा भाई नौरोजी को भारत का वयोवृद्ध पुरुष अथवा grand old man of India के नाम से जाना जाता है। और इस दादा भाई नौरोजी का जन्म जो है वो 1825 ईस्वी में हुआ था। और इनके द्वारा लिखित पुस्तक से भी रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि इनके द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी है। तो इनके द्वारा लिखित पुस्तक जो है un British rule in India, ये एक तरीके से इनकी प्रमुख रचना के रूप में मानी जाती है। तो इस किताब का भी नाम आप लोग याद रखिएगा, liberty and un British rule in India. अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि संयुक्त राष्ट्र की अगली राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका रुचिरा कंबोज। और इसी रुचिरा कंबोज को 21 जून 2022 को, डेट आप ध्यान रखिएगा 21 जून 2022, और 21 जून 2022 को इसी रुचिरा कंबोज को न्यूयॉर्क के संयुक्त राष्ट्र में भारत की अगली राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया। इसके पहले रुचिरा कंबोज के पहले भारतीय राजदूत कौन हुआ करता था? तो भारतीय राजदूत हुआ करते थे T S Tirumurti, T S Tirumurti. और इसी टी एस तिरुमूर्ति का स्थान 21 जून 2022 को रुचिरा कंबोज के द्वारा ग्रहण किया गया। अगला क्वेश्चन कि मृत्यु दंड के मामले में क्षमा देने का अधिकार किसको है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका राष्ट्रपति। और ये राष्ट्रपति जो है आर्टिकल 72 के अंतर्गत, अनुच्छेद 72 के अंतर्गत किसी भी अपराधी को मृत्यु दंड के मामले में क्षमा दान करने की शक्ति प्राप्त है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, और अगला क्वेश्चन आपका है कि भारत के उच्चतम न्यायालय की केंद्र और राज्यों के बीच विवाद का निपटारा करने की शक्ति किसे, किसके अंतर्गत आती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका इसका आंसर आपका हो जाएगा मौलिक अधिकारिता। मौलिक अधिकारिता को ही आपका भिन्न भिन्न ऑप्शन के रूप में मूल क्षेत्राधिकार दे देगा या फिर प्रारंभिक क्षेत्राधिकार भी आपके ऑप्शन में रहता है। तो इस तरीके से भारत के उच्चतम न्यायालय केंद्र और राज्यों के बीच विवाद का निपटारा करना जो है वो सुप्रीम कोर्ट का मूल अथवा प्रारंभिक या मौलिक अधिकारिता या क्षेत्राधिकार के रूप में जाना जाता है। अब इसमें सर्वोच्च न्यायालय जो है भारत संघ या राज्यों के मध्य अगर किसी प्रकार का विवाद उत्पन्न होता है या दो या दो से अधिक राज्यों के मध्य विवाद उत्पन्न होता है या फिर मूल अधिकार से संबंधित अगर कोई विवाद है तो उस कंडीशन में सुप्रीम कोर्ट का यह मूल अथवा प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के रूप में जाना जाता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे, और क्वेश्चन नंबर 27 ये है कि सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं? तो सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा न्यूक्लियर अभिक्रिया। और इसी न्यूक्लियर अभिक्रिया को हिंदी में नाभिकीय संलयन कहते हैं। और ये जो सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश जो भी आपको दिखाई देता है या उत्पन्न होता है, इसके पीछे रीजन आपका न्यूक्लियर अभिक्रिया या नाभिकीय संलयन होता है। अगला क्वेश्चन कि एक प्राकृतिक परिघटना जो प्रदूषण के कारण हानिकारक बन जाती है वह है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका <clears throat> ग्रीन हाउस गैस, पादप गृह प्रभाव। तो इसका आंसर क्या हो गया? पादप गृह प्रभाव, ग्रीन हाउस इफेक्ट। और इसी ग्रीन हाउस इफेक्ट एक ऐसी परिघटना है जो प्रदूषण के कारण हानिकारक बन जाती है।
अब इस तरीके से आपका जो प्रमुख गैसें हैं, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आता है कि प्रमुख ग्रीन हाउस गैस कौन कौन सी है। तो कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, कार्बन मोनो मोनोऑक्साइड हो गया, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया। तो ये जब वायुमंडल की ऊपरी परत पर जम जाती हैं तो पृथ्वी के तापमान में ये वृद्धि हो जाती है। इसी से इसी कारण को ग्रीन हाउस प्रभाव के रूप में जाना जाता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस, अपघटकों में शामिल है। तो इसका आंसर हो जाएगा अपघटक। पहले तो आप ये जान लीजिए कि अपघटक किसे कहते हैं। तो अपघटक में मुख्य रूप से आपका बैक्टीरिया और फंगस या कवक दोनों शामिल हैं। अब यह बैक्टीरिया और फंगस जो अपना जीवन निर्वाह अधिकांशतः उत्पाद एवं उपभोक्ता के मृत शरीर से प्राप्त करते हैं, तो इसी को अपघटक के रूप में शामिल किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रकाश भीरुता किसकी कमी के कारण होती है? तो प्रकाश भीरुता जो है वो विटामिन बी टू के कारण होती है। और इस विटामिन बी टू का रासायनिक नाम आपके एग्जाम्स में ये भी क्वेश्चन पूछ देता है कि vitamin B one, B two, B four, B six, B twelve का रासायनिक नाम क्या है। तो इसका रासायनिक नाम बी टू का आपका जो है वो राइबोफ्लोविन, राइबोफ्लोविन, फ्लोविन। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा कि विटामिन बी टू का रासायनिक नाम राइबोफ्लोविन है और ये प्रकाश भीरुता इसी के कारण से होता है। अब अगला क्वेश्चन, वह लवण जो जलीय अमोनिया में अमोनिया विलयन में घुल जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। और ये C U O H two, C U O H two एक ऐसा लक्षण है जो जलीय अमोनिया विलयन में आसानी से घुल जाता है। तो क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में कौन सा यंत्र विद्युत या बिजली उत्पादित करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, सॉरी ए, डायनामो। और डायनामो जो है एक ऐसा यंत्र है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। इस डायनामो का आविष्कार, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछने की संभावना बन जाती है कि डायनामो का आविष्कार किसके द्वारा किया गया, तो डायनामो का आविष्कार माइकल फैराडे के द्वारा किया गया था, माइकल फैराडे के द्वारा किया गया था। अब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है कि भ्रंशन का मुख्य कारण है, तो भ्रंशन का जो मुख्य कारण है वो आपका तनाव, मुख्य रूप से क्या है, तनाव। तो ये जो भ्रंशन है, तो भ्रंशन की उत्पत्ति जो होती है वो क्षैतिज संचलन के दोनों संपिंडन और तनाव दोनों के कारण, या दोनों संपिंडन या फिर तनाव बल के कारण आपका भ्रंशन की उत्पत्ति मुख्य रूप से होती है।
अब क्वेश्चन नंबर चौंतीस कि किस राज्य में वनों की सर्वोच्चता अधिक पाई जाती है? तो आंसर हो जाएगा आपका मिजोरम। और मिजोरम जो है वर्तमान समय में मिजोरम में सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं और इसका वनों की प्रतिशतता जो है वो 88.93% है। तो किस राज्य में वनों की सर्वोच्चता प्रतिशत अधिक है? तो आपका आंसर हो जाएगा मिजोरम। और अगर क्षेत्रफल के अनुसार देखा जाए तो क्षेत्रफल के अनुसार भारत में सर्वाधिक वनों की जो संख्या है वो आपका एमपी है। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछा है कि भारत में कुल वनावरण क्षेत्र कितना है, तो भारत में कुल वनावरण क्षेत्र जो है इक्कीस दशमलव तीन चार प्रतिशत है। इन तीनों क्वेश्चन को आप लोग देख लीजिएगा। इसमें पहला कि वनों, भारत में वनों का सर्वोच्च प्रतिशत मिजोरम, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे अधिक वन कहाँ पाए जाते हैं तो एमपी, और पूरे भारत में वनावरण क्षेत्र कितना है तो आपका हो जाता है इक्कीस दशमलव तीन चार प्रतिशत। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, धर्म के बारे में किसने कहा कि यह जनता की अफीम है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कार्ल मार्क्स। Karl Marx. और इसी कार्ल मार्क्स ने ये कहा था कि धर्म जो है यह जनता की एक अफीम के रूप में काम करता है। और ये जो कार्ल मार्क्स थे ये जर्मन के मूल निवासी थे और इनके द्वारा लिखित पुस्तक का भी आपके कई परीक्षाओं में क्वेश्चन आ चुका है। तो इनके द्वारा लिखित पुस्तक जो थी वो दास कैपिटल, दास कैपिटल। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे, और क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स ये है कि निम्नलिखित अमेरिकी राष्ट्रपतियों में से किसने दासता या गुलामी को समाप्त किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा अब्राहम लिंकन। और ये जो अब्राहम लिंकन थे इन्हीं के द्वारा अमेरिका में दासता का उन्मूलन या गुलामी का उन्मूलन किया गया था। और ये अमेरिका के किस क्रम के राष्ट्रपति थे, ये अक्सर क्वेश्चन पूछता है। तो ये अमेरिका के सोलहवें राष्ट्रपति हुआ करते थे। और ये अठारह में अठारह सौ साठ ईस्वी में, अठारह सौ साठ ईस्वी में इन्होंने अमेरिका का राष्ट्रपति का पद धारण किया था और अठारह ईस्वी में इनके द्वारा दासता का क्या किया गया, उन्मूलन किया गया। तो अठारह में समाप्त। और ये जो अठारह सौ साठ है ये राष्ट्रपति पद पर आसीन। और किस क्रम के राष्ट्रपति बने थे, तो सोलहवें राष्ट्रपति बने थे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कि निम्नलिखित में किस चिर प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री ने आर्थिक विकास का व्यवस्थित सिद्धांत दिया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, एडम स्मिथ। और इसी एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक भी माना जाता है और इनके द्वारा जो लिखित पुस्तक है वो है वेल्थ ऑफ नेशंस। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आ जाता है कि वेल्थ ऑफ नेशंस किसने लिखा, तो आंसर हो जाएगा वेल्थ ऑफ नेशंस जो है वो एडम स्मिथ के द्वारा लिखा गया और इन्होंने आर्थिक विकास का व्यवस्थित सिद्धांत प्रतिपादित किया था। उसके बाद अगला क्वेश्चन कि पूंजीगत वस्तुओं पूंजीगत वस्तुओं उन वस्तुओं को कहा जाता है जो, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वस्तुओं के और अधिक उत्पादन में सहायता करती है। तो साधारण बोलचाल की भाषा में पूंजी का अर्थ जो होता है वो मुद्रा या धन से माना जाता है और पूंजीगत धन जो होता है वह भाग है जिसके उत्पादन में प्रयोग किया जाता है, वस्तुओं के उत्पादन में प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन और क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन ये है कि किसी अर्थशास्त्र की वृद्धि दर को किसके संदर्भ में मापी जाती है, तो आंसर हो जाएगा आपका राष्ट्रीय आय। मतलब अर्थशास्त्र की वृद्धि, इकोनॉमिकल वृद्धि अगर किसी प्रकार की होती है तो वो किस रूप में होता है, तो वो राष्ट्रीय आय के रूप में। और राष्ट्रीय आय से तात्पर्य क्या होता है, तो एक राष्ट्र की एक वर्ष में आर्थिक क्रियाओं के फलस्वरूप जो भी उत्पादित या अंतिम वस्तु या सेवाओं के मौद्रिक मूल्य का जो योग होता है वही क्या कहलाता है, तो राष्ट्रीय आय कहलाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस कि 2011 की जनगणना के अंतिम रिपोर्ट के अनुसार भारत का लिंगानुपात कितना है, तो अंतिम जनगणना रिपोर्ट के अनुसार भारत का जो लिंगानुपात है वो नौ सौ तिरालीस बटे एक हजार। मतलब ये हो गया कि एक हजार पुरुषों पर भारत में स्त्रियों की संख्या कितनी है, तो नौ सौ तिरालीस है। जबकि सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आ चुका है, तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य केरल है। और न्यूनतम अगर पूछ दिया तो न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य जो है आपका हरियाणा है और इस हरियाणा की जो लिंगानुपात है वो एट सेवन नाइन है। दो हज़ार ग्यारह जनगणना के अनुसार एट सेवन नाइन ऑब्लिक एक हज़ार, मतलब एक हज़ार पुरुषों पर आठ सौ उन्यासी महिलाएं शामिल हैं। तो इस तरीके से आपका ये भी प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हुआ और इसको भी आप लोग देख लीजिए। और ऐसे ही आने वाले समय में एग्जाम तक मैं आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराता रहूँगा और इसको आप लोग हल करते रहिए और अच्छे से तैयारी करके मेरी शुभकामना है कि आप लोग सिलेक्शन पा जाएं। Thank you so much.